नमस्कार, आप देख रहे हैं S P update YouTube channel. केंद्रीय Parivahan mantri nitin gadkari ने सोमवार को कहा कि वह एक ऐसा कानून लाने की योजना बना रहे हैं जिसके तहत वाहनों के हॉर्न के रूप में केवल भारतीय म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स की आवाज़ का इस्तेमाल किया जा सके, जैसे bansuri, tabla, hormonium. Maharashtra के नासिक में एक हाईवे के उद्घाटन समारोह में उन्होंने कहा कि वह एम्बुलेंस और पुलिस की गाड़ियों द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले सायरन का भी अध्ययन कर रहे हैं और उन्हें आकाशवाणी पर बजाए जाने वाली मधुर धुन में बदलने का विचार कर रहे हैं। गडकरी ने यह भी कहा कि उन्होंने लाल बत्ती खत्म कर दी। उन्होंने कहा, अब मैं इन सायरन को भी खत्म करना चाहता हूं। अब मैं एम्बुलेंस और पुलिस द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले सायरन का अध्ययन कर रहा हूं। उन्होंने कहा, एक कलाकार ने आकाशवाणी के लिए एक धुन बनाई और इसे सुबह सुबह बजाया गया। मैं उस धुन को एम्बुलेंस के लिए इस्तेमाल करने का सोच रहा हूं ताकि लोगों को अच्छा लगे। खासकर मंत्रियों के गुजरते समय सायरन का इस्तेमाल जोरदार आवाज़ में किया जाता है, जो बहुत परेशान करने वाला होता है। इससे कानों को भी नुकसान पहुंचता है। गडकरी ने कहा, मैं इसका अध्ययन कर रहा हूं। जल्द ही एक कानून बनाने की योजना बना रहा हूं कि सभी वाहनों के हॉर्न से भारतीय संगीत म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स की आवाज़ आए ताकि उन्हें सुनना कर्णप्रिय रहे, जैसे bansuri, tabla, वायलिन, hormonium. दोस्तों, वहीं nitin gadkari से मेरा एक और कहना है, ट्रेनों का जो आवाज़ है इतना जोरदार रहता है कि लोग डर से ना गलत डायरेक्शन में साइड ले लेते हैं। तो ट्रेनें को आवाज़ को भी लेके कुछ अध्ययन करें और उसकी भी कुछ ऐसी अलग सी आवाज़ निकालें जिसको सुन के लोगों को अच्छा लगे। दोस्तों, आप देख रहे हैं S P update YouTube channel. इसी तरीके से Maharashtra, Mumbai, देश दुनिया की सभी ताज़ा खबरें पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में भी शेयर करें ताकि उन्हें भी पता चले ताज़ा खबरों के बारे में। Thank you.